हेलो दोस्तों तो आज मैं बताने वाला हूं आपको कि कैसे आप Microsoft Edge के अंदर screenshot ले सकते हैं और ना ही बस screenshot, अगर आपको कोई एक डेडिकेटेड इमेज या कोई एरिया को screenshot लेना है तो वो भी कैसे कर सकते हैं, चलिए आज हम देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चले जाना है ये थ्री डॉट्स पर जो टॉप राइट हैंड साइड पर है, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाता है screenshot का। आप इसे क्लिक करके भी एक्सेस कर सकते हैं या तो इसे शॉर्टकट की से भी एक्सेस कर सकते हैं जो कि है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एस। तो चलिए इसे एक्सेस करते हैं और यहाँ पे हमें ऑप्शंस मिल जाते हैं screenshot के लिए, कैप्चर एरिया और कैप्चर फुल पेज। तो हमें फुल पेज तो नहीं चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए ये लैम्बोर्गिनी का इमेज। तो चलिए इसे कैप्चर एरिया पे क्लिक करते हैं और इस इमेज पर हम सिलेक्शन कर लेते हैं, ये रहा, और बस छोड़ देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे हम विजुअल सर्च कर सकते हैं या मार्कअप कैप्चर कर सकते हैं या फिर इसे कॉपी कर सकते हैं। तो चलिए कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर हम एक वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पर हमने एक वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन कर लिया है और चलिए यहाँ पर उस इमेज को पेस्ट कर देते हैं। तो राइट क्लिक करिए और पेस्ट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका इमेज जो है वो आपके डॉक्यूमेंट में ऐड हो गया है। इसी तरीके से अगर आपको इसे पीडीएफ फाइल में डालना है या किसी और प्रेजेंटेशन के अंदर आपको इस इमेज को ऐड करना है तो बस आपको पेस्ट पर क्लिक कर देना है वहाँ पर और आपका इमेज इंसर्ट हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और Raj Singh Microsoft को सब्सक्राइब ज़रूर करें।